तो दिस इस नोट एनी व्लॉग गाइस तिस इस वेरी वेरी स्पेशल वीडियो आफ मै लाइफ आई नेवर थोड़ कि मैं कभी किसी बॉलिवूड सेलिबरेटी के लिए वीडियो बनाऊंगा बट एक बंदा जिसने कभी मनसूर खान बनके तो कभी एमस थोनी बनके हमारा द अगर उनको दो गंटे बाद जैसे उनकी नींद खुल जाए तो वो कुछ भी गरें उसके बाद उनको नींद नी आती देन ही कंसर्ट डॉक्तर ने उन्हें बताया कि यह आपको कोई हल्थ इस्यू नहीं है जस्ट आपके ओवर एक्साइटमेंट के कारण है हाओ इस्क्रेजी यार कि कोई बन्दा अपनी लाइप को लेके इतना एक्साइट कैसे हो सकता है ही इस नॉट नॉर्मल गाय ही इस एक्साइटरणरी गाय ही रैंक्त सेवन्थ पोजिशन इन दीसी एंटरंस एक्जाम ही लाइप इस डिग्री बिफोर शिक्स मन्त सोच सकते भाई शिक्स मन्त पहले अपनी डिग्री ट्रोप कर दी इस एक बंदा इतना कुछ कैसे कर सकता है नॉट बंदा तब बिल्कुल नहीं कर सकता है आई रिमेंबर आईफा वार 2017 में जब वो रड़ कारपेट पे थे एक पत्मा नाम तो निलूँगा बॉलिवर्ट सेलिप्रिटी का उन्होंने उससे पूछा कि आपकी इंस्पिरेशन कौन है उन्होंने कहा कि मेरी इंस्पिरेशन मैं खुद हूं इन 2013 आई सीन काहे पोचे तब मैं उनका ज्यादा बड़ा फैन नहीं था लेकिन मुझे उनसे बहुत इंफ्लूएंस मिला था अपनी लाइफ में बड़ अफ्टर टू इयर्स इंस्टाग्राम चेक करता है जिनका मैं हमेशा देखता था कि यार यह कब पोस्ट करेंगे इन्होंने पोस्ट किया या नहीं किया आई थोट ही इंट्रस्टिंग परसें एंड मैं कई बार यह सोचता हूं कि यार हम कितना कुछ मिस करतेंगे उनके बाद एंड यार ऐसा बंदा सुसाइट कैसे कर सकता है एड दी एंड सुशान सर आप हमें छोड़के नहीं गयो कहीं भी आप हमेशा हमारे दिल में हमारे साथ रहोगे इस बॉलिवुड ने चाहे आपको ना अपनाया हो लेकिन हमारे दिल ने आपको पूरी तरह अपना लिया है love you sir love you always अब कल भी star थे आज भी star है और हमेशा star रहेंगे love you from all my youtube family and all my family love you sir I have no words for you like genuinely after I've seen your movie MS Dhoni I mean I cannot express in words I really really adore you you're very handsome sir sir मैं ऐसा सुना भी है कि आपको chocolates and ice cream बहुत पसंद है P घ्लीचो अविभा है कि मैं सकती हूं कि आपको ऊपर करता है तो च्टासट्वे और हूद थालक्त बड़ेगज जा तो पुरा थाने कामने करता तो चोटा साथ अपना और वो न्योड पुरा करने का बहुत है I know I know it's a bit silly इस अलत में सपना पुरा हो रहा उस से लिगी बात ही को जो रहे अरे दस लाख बच्चे बैठते हैं दस हजार बच्चों का सेलेक्शन होता है 9,90,000 बच्चे उनको पता ही नहीं कि क्या करना है उनको लगता है कि वो एक्जाम में नहीं वो लाइफ में फेर हो रहा है भाई जनम कब लेना है